समान अधिकार एक आवश्यक विषय वाणीपीडिया से परिचय पाठ लिखा जाना है। srila prabhupada की शिक्षाएं, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट समान अधिकार श्रेणी में देखा गया है। उनकी शिक्षाओं का एक परिचय निम्नलिखित पांच उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की शिक्षाओं से उद्धरण। हम पुरुष और प्रकृति के समान अधिकारों की कल्पना नहीं कर सकते। वह वैदिक अवधारणा नहीं है। वैदिक अवधारणा है पुरुष श्रेष्ठ, सर्वोच्च और प्रकृति का अर्थ है अधीनस्थ। पुरुष प्रधान है और प्रकृति प्रधान है। तो हम जीव हैं, हम प्रकृति हैं। मिथ्या रूप से यदि हम पुरुष बनने का प्रयास करते हैं तो वह माया है। हमें प्रकृति अधीन प्रधान रहना चाहिए। यही कृष्ण भावनामृत आंदोलन है। श्रीमद् भागवत व्याख्यान 11 मार्च 1976, mayapur. बेचारे जानवरों को क्यों मारा जाए? उन्हें समान अधिकार मिले हैं, लेकिन ये दुष्ट समान अधिकार नहीं देंगे। ब्रेक। राष्ट्रीय का अर्थ है जो उस भूमि में पैदा हुआ हो। जानवर उसी भूमि में पैदा होते हैं। मनुष्य का जन्म भी उसी भूमि पर हुआ है। वृक्ष भी उसी भूमि में पैदा होते हैं, लेकिन वे राष्ट्रीय नहीं है। केवल मनुष्य ही राष्ट्रीय है। अपूर्ण ज्ञान। वार्तालाप 11 जुलाई 1973, लंदन। अत वैदिक वैदिक व्यवस्था के अनुसार स्त्री पुरुष का कोई समान अधिकार नहीं है। स्त्री सदैव पराधीन होती है। वह मनु संहिता कानून है। न स्त्री स्वातंत्र्य न अर्हति। एक महिला को आजादी पाने की न तो जरूरत है और न ही वे इसकी हकदार है। ये उनके लिए अच्छा है। यदि महिला संरक्षण में रहती है कम उम्र में पिता के अधीन, जब वह वह बच्चा है, जब वह वह जवान हो पति के संरक्षण में, और जब वह बूढ़ी हो जाती है तो बुजुर्ग बच्चों के संरक्षण में वह उनकी बहुत सुरक्षित स्थिति होती है। श्रीमद् भागवतम व्याख्यान 20 दिसंबर 1974, बॉम्बे। ये मानव सभ्यता का आदर्श है। प्रत्येक स्त्री को अपने पति के दासी बनने का प्रयास करना चाहिए और प्रत्येक पुरुष को कृष्ण का सौ गुना दास बनने का प्रयास करना चाहिए। ये भारतीय सभ्यता है। ऐसा नहीं कि पति पत्नी हम समान अधिकार वाले। यूरोप अमेरिका में आंदोलन चल रहा है समान अधिकार, वह वैदिक सभ्यता नहीं है। वैदिक सभ्यता यह है कि पति को कृष्ण का एक ईमानदार सेवक होना चाहिए और पत्नी को पति की एक ईमानदार नौकरानी होनी चाहिए। श्रीमद् भागवतम व्याख्यान 2 मार्च 1976, mayapur. साम्यवादी दर्शन में भी अनेक दोष हैं। वे भी सभी के लिए समान अधिकारों के बारे में सोचते हैं, लेकिन जानवरों के लिए क्यों नहीं? तुम्हें जानवरों को मारने का क्या अधिकार है? इसी प्रकार जानवर भी तुम्हें मार डालते हैं। अतः यह संगठित समाज नहीं है।
संगठित समाज जैसा होना चाहिए कि उसमें प्रथम श्रेणी के पुरुष ब्राह्मण हों। वे दूसरे दर्जे के लोगों, प्रशासकों को सलाह देते थे और मनुष्यों का प्रशासक वर्ग, वे देखेंगे कि हर कोई धार्मिक सिद्धांतों का पालन कर रहा है। bhagavad gita व्याख्यान, सात सितंबर उन्नीस सौ तिहत्तर, स्टॉकहोम।